नमस्कार दोस्तों, आपको पता होगा दिल्ली की सरकार में एक मिनिस्टर हैं satyendar jain. उनके पास कई सारे पोर्टफोलियो हैं। He is also the health minister, he is also the power minister, irrigation से रिलेटेड भी वो मिनिस्टर हैं। उनको यहाँ पर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के द्वारा अरेस्ट कर लिया गया है। ये आप देख पाओगे, ED arrest Delhi health minister Satyendra Jain in rupees 4.8 crore money laundering case. तो यहाँ पर जो हवाला का केस है वो बताया जा रहा है। पूरा मामला है क्या, क्यों अरेस्ट किया गया, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा आज आखिरी दिन है, आपके पास मौका है जब आप UPSC का कोर्स का ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ डबल नाइन डबल नाइन में आपको ये पूरा कोर्स दिया जा रहा है। थर्टी फर्स्ट ऑफ मे तक ये लागू है। अंकित फ्लैश ये कोड इस्तेमाल करिए, हमारे ऐप पर जाइए, वेबसाइट पर जाइए, वहां पर सारी जो डिटेल्स हैं आपको, जो Static पार्ट है Prelims का, सब कुछ आपको मिल जाएगा। इसके सैंपल वीडियोस आप देख सकते हैं, अलग-अलग फीचर्स हैं इसके अंदर, जैसे डाउनलोड कर पाएंगे आप वीडियोस को। अगर आपको कोई डाउट है वो पूछना चाहते हैं तो हो सकता है, तो सब कुछ आपको मिलता है इस पर्टिकुलर पैकेज में। इसके अलावा बाकी के कोर्सेज पर भी, जैसे कि स्टेट पीसीएस हो गया, वो सिर्फ फोर ट्रिपल नाइन में आपको दिया जा रहा है। यूपी पीसीएस है, बिहार पीसीएस है, जुडिशरी का है, कोड इस्तेमाल करिए अंकित फ्लैश। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। जैसा मैं बताया आपको, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने अरेस्ट किया है दिल्ली के हेल्थ मिनिस्टर satyendar jain को। मंडे, मंडे कल ही बताया गया यहाँ पर अरेस्ट किया गया है। और जो सबसे बड़ा अभी के लिए इल्जाम उनके ऊपर यह लगाया जा रहा है कि ऑलरेडी उनके ऊपर कुछ केस चल रहा था और वो केस था related to prevention of money laundering act. जैसे कि आपको पता होगा Money Laundering की जाती है, आप अक्सर सुनते होंगे कि दिल्ली से अगर कोई पैसा मुंबई भेजना है तो हवाला के माध्यम से, क्योंकि अगर आपका पैसा ब्लैक का है तो आप अकाउंट के माध्यम से भेज नहीं पाओगे, तो आप हवाला के माध्यम से, मतलब दिल्ली में कोई पर्सन बैठा है उसको पैसा थमा दिया, मुंबई में यहाँ पर किसी और पर्सन से वो पैसा दिलवा दिया, ये जो हवाला का पैसा होता है, Money Laundering होती है, इसी से रिलेटेड एक एक्ट बना हुआ है हमारे देश के अंदर, 2002 में बनाया गया था, पीएमएलए एक्ट, ठीक है। तो इसी के तहत यहां पर जो सबसे बड़ा जुर्म है किसी भी पर्सन के ऊपर वो ये है कि अगर कोई केस चल रहा है इस एक्ट के तहत, तो यहां पर अगर वो इन्वेस्टिगेशन को मिसलीड करता है या फिर कोई भी जो क्राइम के प्रोसीड्स हैं उसको ट्रांसफर करने की कोशिश करता है, तो एक बहुत बड़ा सीरियस ऑफेंस माना जाता है। इसी को देखते हुए ed ने यहां पर satyendar jain को अरेस्ट किया है, ऐसा बताया जा रहा है। और आज इनफैक्ट उनको एक कोर्ट में पेशी भी दी जाएगी, उनको हाजिर किया जाएगा। आपको पता ही है कि जब भी किसी पर्सन को अरेस्ट किया जाता है तो कोर्ट में उसको प्रोड्यूस करना होता है विद इन 24 आवर्स। तो जहां तक इस पूरे केस की बात है, जो भी इंफॉर्मेशन है वो पहले मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं। देखिए 2017 में सीबीआई ने उस समय फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जो है उसको लॉन्च किया था अगेंस्ट satyendar jain, ठीक है। तो आपको यह भी पता होना चाहिए कि ed के पहले सीबीआई भी यहां पर कहीं ना कहीं इस चीज के ऊपर पूरा जांच कर रही थी। और उसी के बेसिस पर 2017 में जो सीबीआई ने फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट लॉन्च किया था, उसी को आधार बनाते हुए प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट, ये भी 1988 का एक्ट है, आपको पता होगा देश के अंदर, इसी के तहत यहां पर ed ने यहां पर उनके ऊपर अक्यूजेशन लगाया और यह कहा है कि satyendar jain की कुछ चार ऐसी कंपनीज हैं जो कि एलेजली यहां पर Money Laundering किया गया है उस पूरे कंपनीज के माध्यम से। ये चार कंपनीज कौन सी हैं और एक और कंपनी है, ये आप देख सकते हो, ये कंपनीज के नाम लिखे हुए हैं यहाँ पर टोटल जो है। और इस कंपनी के माध्यम से बताया जा रहा है कि 4.8 करोड़ का ट्रांजैक्शंस किया गया है। बेसिकली क्या है कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने आरोप ये लगाया है अपने इन्वेस्टिगेशंस के अंदर कि 2015 से 2016 के बीच में यहां पर जो satyendar jain है, जब उस समय हेल्थ मिनिस्टर थे, अभी भी हैं, ये तो तीसरा टर्म है आप गवर्नमेंट का, लेकिन उस समय भी जब वो वो जो मिनिस्टर थे तो उसके दौरान वो ये चार कंपनीज को ओन करते थे और यहां पर 4.8 करोड़ का जो पैसा है वो शेल कंपनीज के माध्यम से ट्रांसफर किया गया। कोलकाता बेस्ड कुछ एंट्री ऑपरेटर्स हैं, उसके हवाला रूट के माध्यम से पैसा आया। बेसिक सिंपल छोटे शब्दों में मैं अगर आपको बताऊं तो पैसा आया, अब वो पैसा कहां से आया वो एग्जैक्टली सोर्स नहीं लग पा रहा है पता, मतलब कि वो पैसा जो है क्या वो वाइट पैसा है, किसी से इनकम नहीं हुआ, क्योंकि अगर वाइट का पैसा होता तो किसी के अकाउंट में होता, लेकिन हवाला के माध्यम से यहां पर कहीं ना कहीं पैसे को एक एक कंपनी से दूसरे कंपनी में ट्रांसफर करने की कोशिश की गई, फिर इस कंपनी से दूसरे कंपनी में। तो इसी को लेकर इस पैसे से क्या किया गया, दिल्ली और उसके आसपास के एरियाज में जो एग्रीकल्चरल लैंड हो गया या फिर कोई दूसरा जमीन हो गया उसको खरीदा गया है। अब आपको पता है कि ये डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है। अगर आप पब्लिक सर्वेंट हैं, अगर आप मिनिस्टर हैं, तो आप डायरेक्टली इस तरह से जमीन की परचेजिंग अपने ही कंपनी के माध्यम से नहीं कर सकते हो, क्योंकि आपको पता होता है कि यहां पर डेवलपमेंट होने वाला है, तो आपको पता है कि अगर इस पर्टिकुलर जगह से मेट्रो लाइन जाएगा और यहां पर अगर आपका एग्रीकल्चर लैंड है तो उसकी वैल्यू ऑटोमेटिकली अपने आप बढ़ जाएगी। तो बेसिकली आई होप कि आप समझ पा रहे होंगे कि यहां पर कहीं ना कहीं कंपनीज के माध्यम से, ed का यह कहना है कि कंपनीज के माध्यम से इस तरह से के पैसे को घुमाया गया है ताकि दिल्ली और आसपास के एरियाज में जमीनों को खरीदा जा सके और उससे ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाया जाए। और इसी को देखते हुए यहां पर फाइनली एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने ये जो कंपनीज के कुछ इमूवेबल प्रॉपर्टीज हैं उसकी वैल्यू करीब फोर पॉइंट अगेन एट करोड़ के आसपास है, उसको यहां पर अटैच कर दिया है, मतलब जब्त कर लिया है अभी के लिए। इसके अलावा भी उनकी जो वाइफ है स्वाति जैन, बाकी के जो लोग हैं उनके भी एसेट्स को अटैच किया गया है ed के द्वारा ड्यू टू डिसप्रपोर्शनेट एसेट, मतलब कि जितनी उनकी इनकम है उससे कहीं ज्यादा उनके पास एसेट है। इसी को देखते हुए ed ने यहां पर कार्रवाई की है। वैसे मैं आपको बता दूं, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने 2018 में भी यहां पर satyendar jain से पूछताछ की थी, आ, उनको समन किया था। तो रिसेंटली भी यहां पर उनको समन किया गया था क्वेश्चनिंग के लिए। और इसके पहले जो मैं सीबीआई का केस आपको बता रहा था, तो सीबीआई ने कंप्लेन किया था कि जो satyendar jain हैं वो अपने सोर्स ऑफ फंड को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे थे, मतलब कि जिस कंपनी से वो बिलोंग करते हैं उस कंपनी में पैसा कहां से आया, क्यों आया, उस पैसे से क्यों जमीनें खरीदी गई, वो source of fund basically explain नहीं कर पा रहे थे, ऐसा सीबीआई ने कहा था।
और इसीलिए सीबीआई ने यहाँ पर उनके खिलाफ, उनकी पत्नी के खिलाफ और भी चार लोगों के खिलाफ जो है करप्शन के चार्जेस पर केस दर्ज किया था और सीबीआई ने उस समय भी पूछताछ की थी। और उस समय अगर आप देखिए तो सीबीआई ने ये कहा था कि करीब 4.6 करोड़ के आसपास का जो पैसा है वो उनके कंपनी से ट्रांसफर हुआ है, अगेन 2015-16 में भी। और साथ ही साथ सीबीआई ने कहा था कि जो satyendar jain हैं वो इनडायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली वो कंपनीज को होल्ड करते हैं, मतलब कि उसके ओनर हैं, या तो एज अ डायरेक्टर या फिर वन थर्ड शेयर्स उस कंपनीज के जो हैं या तो उनके नाम पर हैं, उनके फैमिलीज के नाम पर हैं, और उसी कंपनीज के माध्यम से यहाँ पर हवाला का ट्रांजैक्शंस किया गया है। और सिर्फ यही नहीं, इनफैक्ट सीबीआई ने यहां पर यह भी आरोप लगाया था satyendar jain के ऊपर कि वो पब्लिक सर्वेंट बनने के पहले, मतलब आपको पता होगा बाय प्रोफेशन वो आर्किटेक्ट रहे हैं, तो पब्लिक सर्वेंट, हेल्थ मिनिस्टर ये सब बनने के पहले, आप सरकार के पहले भी यहां पर उनके ऊपर इल्जाम है कि 2010 से 2012 के बीच में 11 करोड़ से ज्यादा का जो Money Laundering है वो भी इन्हीं कंपनीज के द्वारा किया गया है। तो ये भी आरोप उनके ऊपर लगाया गया। साथ ही साथ बताया जाता है कि जो जितने भी फंड्स हैं 2010 से 16 के बीच में अगर आप देखोगे तो यहां पर 200 बीघा ऑफ लैंड जो है परचेस किया गया है दिल्ली और उसके आसपास के एरियाज में। तो ये सारे आरोप हैं और इसी के बेसिस पर ed ने satyendar jain को जो है गिरफ्तार कर लिया। अब देखिए इसको लेकर डेफिनेट सी बात है कई सारी पॉलिटिक्स होंगी आप गवर्नमेंट की तरफ से डायरेक्टली। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो इसी साल जनवरी के महीने में जो पंजाब इलेक्शन होने वाला था उसके जस्ट पहले अगर आप देखोगे तो यहां पर जो आप गवर्नमेंट है, इनफैक्ट जो चीफ मिनिस्टर हैं दिल्ली के अरविंद केजरीवाल जी, उन्होंने यहां पर लिखा था, ट्वीट किया था कि Modi government is planning to arrest our minister, मतलब satyendar jain को अरेस्ट कर लेंगे बिफोर पंजाब इलेक्शन और वी वेलकम देम, हम उनसे नहीं डरते, ऐसा उन्होंने पंजाब इलेक्शन के पहले कहा था। लेकिन अभी जाकर satyendar jain को अरेस्ट किया गया है और अब जो है यहां पर जो मनीष सिसोदिया हैं, अगेन काफी इंपॉर्टेंट पर्सन है दिल्ली सरकार के अंदर, तो उन्होंने कल ही यहां पर जैसे ही satyendar jain arrest हुए तो देखिए उनके द्वारा यहां पर क्या कहा गया। उन्होंने कहा कि satyendar jain के खिलाफ पिछले आठ साल से फर्जी केस चल रहा है, फेक केस चलाया जा रहा है जानबूझकर, और क्योंकि अब हिमाचल प्रदेश का इलेक्शन आने वाला है और हिमाचल प्रदेश के इलेक्शन इंचार्ज बनाया गया है satyendar jain को, ताकि satyendar jain हिमाचल प्रदेश ना जा सके, हिमाचल प्रदेश में बीजेपी की सरकार चली जाएगी, वापस चली जाएगी, हार जाएगी बीजेपी, इसी की वजह से कहीं ना कहीं इसको देखते हुए बीजेपी ने अरेस्ट कर लिया है उनको, ऐसा मनीष सिसोदिया ने आरोप लगाया भाजपा के ऊपर। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखोगे जो बाकी की पार्टीज हैं, बीजेपी है, कांग्रेस है, उनका कहना है कि नहीं, यहाँ पर जो भी लॉ लॉ कहता है, जो कानून कहता है, उसी के आधार पर यहाँ पर कार्रवाई हो रही है। इनफैक्ट कांग्रेस पार्टी के एक पर्सन है श्रीनिवास बीवी, लीडर हैं, आपको पता होगा, ट्विटर पर काफ़ी एक्टिव रहते हैं, उन्होंने भी यहाँ पर ट्वीट किया और ये कहा कि देखिए क्या हालत है इस समय आप सरकार की, दिल्ली के अंदर जो स्वास्थ्य मंत्री, हेल्थ मिनिस्टर satyendar jain, उनको अरेस्ट कर लिया गया। और अभी कुछ दिन पहले ही आपने देखा होगा पंजाब के अंदर खुद चीफ मिनिस्टर में जो भगवंत मान चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने हेल्थ मिनिस्टर, अभी अभी जस्ट सरकार बनी है, उनके हेल्थ मिनिस्टर जेल में चले गए हैं, उनको हटा दिया गया खुद सरकार के द्वारा, चीफ मिनिस्टर के द्वारा, क्योंकि करप्शन से रिलेटेड कुछ चार्जेस उनके ऊपर पाए गए थे। तो ये पूरा स्थिति है दोस्तों। I hope कि आपको अभी जो भी केस था, क्या था। अब एग्जैक्टली सत्य है नहीं है, अब देखो वो तो कोर्ट बता पाएगा ना, तो मैं बता पाऊंगा ना आप बता पाएंगे, लेकिन जो पूरा पहलू था इस केस का वो आपको आई होप कि समझ में आ गया होगा क्यों हुआ है ये सारी चीज़ें। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम ed की बात करें, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, इसी से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, क्या बता सकते हो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? और इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ इंस्टा पे, वो आप पर जाकर आप चेक कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया आज आखिरी दिन है, UPSC हो, स्टेट पीसीएस हो, कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, use this code Ankit flash, क्योंकि इससे मैक्सिमम जो डिस्काउंट है वो आपको अप्लाई हो जाएगा। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.